अस्सलाम वालेकुम जी। सो कंपनी को जानने के बाद और इंडस्ट्री रिसर्च करने के बाद इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि user research किन किन मेथड्स के थ्रू की जा सकती है। तो user research का जो मकसद है वो ये है कि यूज़र बिहेवियर को, यूज़र की नीड्स को और उसकी मोटिवेशंस को अंडरस्टैंड किया जाए। और ये सारी अंडरस्टैंडिंग के लिए हमारे पास मल्टीपल तरीके हैं। आ, सबसे पहला तरीका ये है कि इंटरव्यूज़ कंडक्ट किए जाएं, ठीक है। ये इंटरव्यूज़ फ़िज़िकल भी हो सकते हैं और ये ऑनलाइन भी किए जा सकते हैं। और इन इंटरव्यूज़ का जो मेन मकसद है वो ये है कि उनका करंट एक्सपीरियंस कैसा है किसी स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए और what they expect that how this specific task should be performed. ठीक है, हमारे जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो ये जानने के लिए होंगे current experience and what they expect. इसके बाद हमारे पास एक सेकंड तरीका है, वो है कॉन्टेक्चुअल इंटरव्यूज़। ठीक है, तो कॉन्टेक्चुअल इंटरव्यूज़ में हम किस तरह से यूज़र को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। यूज़र की जो डे टू डे एक्टिविटीज़ हैं हम उनको ऑब्ज़र्व करते हैं और हम देखते हैं कि वो एक ख़ास स्पेसिफिक टास्क किस तरह से परफॉर्म करता है या एक ख़ास स्पेसिफिक कोई सॉफ्टवेयर है उसको किस तरह से इस्तेमाल करता है, या हम किसी स्पेसिफिक टास्क के लिए वी कैन गिव डायरेक्शंस के आप कुछ स्टेप्स परफॉर्म करें और इस टास्क को कंप्लीट करके दिखाएं। तो वो जितनी भी उसकी एक ऑब्जर्वेशन है कि वो एक्टिविटीज़ किस तरह से परफॉर्म करता है, उसकी डे टू डे एक्टिविटीज़ और वो सारा कुछ, दैट विल डिफाइन कि वो यूज़र किस तरह से स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म कर रहे हैं। So the third one is हमारे पास पर्सोनाज हैं। ठीक है, तो पर्सोनाज के अंदर हम अपने जो कस्टमर्स हैं, जो यूज़र्स हैं, उनको एक प्रॉपर तरीके से डिफ़ाइन करते हैं। जैसा कि हमारे पास एक ग्रुप ऑफ यूज़र्स हैं, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि उसकी जो इमेज है उसको डिफ़ाइन करेंगे, उसका नाम लिखेंगे, उसका प्रोफेशन क्या है, इसके अलावा उसके प्रॉब्लम्स को डिफ़ाइन करेंगे, वो किस तरह के प्रॉब्लम्स फेस कर रहा है, इसके अलावा वो क्या एक्सपेक्ट करता है और मुख्तलिफ़ इस तरह की चीज़ें आ सकती हैं। तो ये एक हमारा यूज़र का एक बड़ा स्पेसिफिक डाटा है। तो इस तरह के हम तीन चार पर्सोनास बना सकते हैं और ये पर्सोनास डिफरेंट बैकग्राउंड से लोग इसमें आ सकते हैं। जैसा कि एक बंदा है जो एक प्रोफेशनल है और वो प्रोफेशनल ये स्पेसिफिक टास्क किस तरह से परफॉर्म करता है हम उसको भी ऑब्जर्व करेंगे। और एक बंदा है जो बिल्कुल अनपढ़ है और वो एक स्पेसिफिक टास्क किस तरह से परफॉर्म करता है हम उसको भी ऑब्जर्व करेंगे।
सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि पर्सोनास के अंदर हम जितने तरह के यूज़र्स को डील कर रहे हैं हम उन सबको डिफ़ाइन करें ताकि हमें पता चले कि हमारी ऑडियंस किस तरह की है। The next one is the focus group. Focus group के थ्रू भी हम डाटा इकट्ठा कर सकते हैं। तो focus group actually a group of users हैं। इससे पहले हम देख रहे थे कि इंडिविजुअल यूज़र्स के साथ कैसे इंटरेक्ट किया जा सकता है। तो फोकस ग्रुप का बेनिफिट ये है कि we can get input from a lot of people at once. हम एक ही दफ़ा में बहुत सारी इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं। और अगर आप बहुत ब्रॉड आइडियाज़ गेट करना चाह रहे हैं, बहुत इनोवेटिव आइडियाज़ गेट करना चाह रहे हैं किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, then you should interact with a group of people. और यहाँ पे आप उनको अलाउ कर सकते हैं कि वो, अ, जिस भी तरह के क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं वो सारे क्वेश्चंस पूछें। इसके अलावा एक ओपन एंडेड डिस्कशन हो सकती है। तो यहाँ पे आप जिस मसले को हल करने जा रहे हैं आपको उनके बिहेवियर्स का भी पता चलेगा, आपको उनकी सोच का भी पता चलेगा अपने यूज़र्स की, और आपको वहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर भी मिलेंगे और बहुत इफेक्टिव डिस्कशन भी हो सकती है। इसके बाद नेक्स्ट वन हमारे पास तरीका है कि हम सर्वेज भी कंडक्ट कर सकते हैं for getting the information, for getting the data. और this is the quickest और simplest way for gathering the information, ठीक है। और ये इंफॉर्मेशन गैदर करना, अ, सर्वेज के थ्रू फिजिकल भी हो सकता है और ऑनलाइन भी हो सकता है, ठीक है। जैसा कि हमारे पास एक टूल है, अ, सर्वे मंकी, तो वहाँ पे आप कोई फॉर्म बना सकते हैं, उस फॉर्म में डिफरेंट क्वेश्चंस प्लेस कर सकते हैं और उसको अपने सोशल मीडियाज़ पे शेयर कर सकते हैं, और वहाँ से जो भी आपके पास डाटा आएगा आप उसकी बेस पे कुछ डिसाइड कर सकते हैं। आप फॉर एग्जांपल परसेंटेज डिसाइड कर सकते हैं वहाँ से कि 33% पीपल किसी स्पेसिफिक बात पे एग्री करते हैं और बाकी 77% जो लोग हैं, 67% जो लोग हैं वो एक और राय प्रेफर करते हैं। सो आप इन सर्वेस के थ्रू एक परसेंटेज भी डिफाइन कर सकते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है that survey is the most cheapest way to collect data. इसके बाद हमारे पास एक सेकंड टेक्निक है, that is the card sorting technique, और ये बड़ी इंटरेस्टिंग टेक्निक है। इसमें आप करते ये हैं कि आपने जो भी रिसर्च की, आपने सारा जो डाटा है उसको गैदर किया और डाटा गैदर करने के बाद आपने कुछ टॉपिक्स डिफाइन कर दिए या आपने कुछ इमेजेस क्रिएट कर दी, ठीक है। और इन टॉपिक्स को आप कार्ड्स के ऊपर लिख सकते हैं। जैसे आपने बहुत सारे कार्ड्स बना लिए, जैसे कि कुछ चार्ट पेपर्स हैं, ठीक है, आपने चार्ट पेपर्स को काटा और कुछ कार्ड्स बना दिए और उनके ऊपर कुछ टॉपिक्स लिख दिए, ठीक है। तो कार्ड्स का जो नंबर है वो वेरी कर सकते हैं, आप पाँच छः कार्ड्स भी बना सकते हैं, आप पंद्रह से बीस कार्ड्स भी बना सकते हैं और ये कार्ड्स आप लेके जा सकते हैं किसी भी यूज़र के पास, ठीक है, और उसको कह सकते हैं कि इन कार्ड्स को सॉर्ट करे जो भी उसकी प्रेफरेंसेस हैं, ठीक है। जैसे कि इस कार्ड पे जो कुछ लिखा हुआ है वो इस बात को ज़्यादा प्रेफर करता है तो वो इसको कहते हैं this is the number one, this is the number two and this is the number three. तो इससे आपको ये पता चलेगा कि यूज़र किस बात को, किस टेक्निक को या किस फीचर को ज़्यादा प्रेफर कर रहा है। तो उसके हिसाब से आप जब बहुत सारे यूज़र से डाटा कलेक्ट करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपने किस पॉइंट के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है, ज़्यादा मेहनत करनी है और इसके बारे में आप उनसे क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये टॉपिक्स के हवाले से भी काम किया जा सकता है या आप इमेजेस भी बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप अगर पोल्ट्री फॉर्म्स के हवाले से कोई स्ट्रक्चर डिज़ाइन करें, कोई सिस्टम डिज़ाइन करें, तो एक कार्ड के ऊपर आप कोई एग बना सकते हैं, ठीक है। एक और कार्ड के ऊपर आप कोई मुर्गी बना सकते हैं, ठीक है, और किसी और कार्ड के ऊपर आप कोई टेम्परेचर डिफ़ाइन कर सकते हैं। तो और ये चीज़ें आप शेयर कर सकते हैं अपने यूज़र्स के साथ और वो इसमें से प्रेफर करेगा कि चिकन उसके लिए ज़्यादा प्रेफरेबल है या टेम्परेचर मेंटेन करना उसके लिए ज़्यादा प्रेफरेबल है या एग्स की जो प्रोडक्शन है वो ज़्यादा प्रेफरेबल है। तो यहाँ से आपको बहुत ज़्यादा यूज़फुल इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है जी द वायर फ्रेम्स। तो जब आपने डाटा कलेक्ट कर लिया, कुछ ना कुछ डिसाइड कर लिया, तो वायर फ्रेम्स दो तरह के होते हैं। एक को हम कहते हैं कि लो फिडेलिटी वायर फ्रेम्स, ठीक है, लो फिडेलिटी वायर फ्रेम्स जैसे कि मैं यहाँ पे डिज़ाइन कर दूँ एक स्क्रीन, मैं कहता हूँ कि यहाँ पे एक सर्च इंजन होगा, सर्च बार होगी, उसके नीचे कुछ आपको रिजल्ट्स नज़र आ रहे होंगे, ठीक है। So this is the low fidelity wire frame. ये मैंने जल्दी से एक कॉन्सेप्ट डिज़ाइन कर दिया। इसी तरह से मैं कोई और पेज डिज़ाइन करता हूँ और मैं कहता हूँ कि यहाँ पे जो हमें फूड के रिज़ल्ट्स हैं वो इस तरह से नज़र आएंगे कि उसकी इमेज नज़र आएगी, उसका नाम होगा, उसका एड्रेस होगा या उसकी रेटिंग हो सकती है साथ, ठीक है, और इसी तरह से हमें बाकी लिस्ट भी नज़र आएगी। तो ये एक लो फिडेलिटी वायर फ्रेम है जो मैंने बड़ी जल्दी से क्रिएट कर दिया और इसको हम डिफरेंट यूज़र्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं और उनका फीडबैक ले सकते हैं। एक हमारे पास एक और तरह का हो वायर फ्रेम होता है जिसको हम कहते हैं हाई फिडेलिटी वायर फ्रेम, ठीक है। इसमें हम किसी टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे कि हम Adobe XD का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, तो हम उसमें इन वायर फ्रेम्स को कन्वर्ट करते हैं थोड़े प्रॉपर तरीके के साथ। जैसे कि हम एक स्पेसिफिक बड़ा अच्छा सा आर्ट बोर्ड बनाएंगे, उसमें हम एक अच्छा सा आइकॉन यूज़ करेंगे, उसमें कुछ डमी टेक्स्ट राइट करेंगे और उसमें हम कुछ इमेजेस के सिंबल्स के साथ एक प्रॉपर तरीके से अपना आइडिया जो कॉन्सेप्ट है उसको विजुअलाइज करेंगे। सो इसको हम कहते हैं हाई फिडेलिटी वायर फ्रेम और ये इसको हम कह सकते हैं this is the low fidelity wire frames. इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट चीज़ आती है जी प्रोटोटाइप्स। तो जब हम हाई फिडेलिटी वायर फ्रेम्स बना लेते हैं तो अब प्रोटोटाइप्स दो तरह से टेस्ट की जा सकती है। आप अपनी प्रोटोटाइप्स को एक किसी फ़ोन के अंदर अपनी इमेजेस को शेयर कर सकते हैं किसी क्लाइंट के साथ और उनको कह सकते हैं इसको एवेल्यूएट करें, या आप एक ऑनलाइन लिंक जनरेट कर सकते हैं और वो उस ब्राउज़र पे जाके उस डिज़ाइन को एवेल्यूएट कर सकते हैं, उसको टेस्ट कर सकते हैं। तो प्रोटोटाइप्स के अंदर एक्चुअली आप फंक्शनैलिटी को दिखा रहे होते हैं कि एक कंटेंट है वो स्क्रॉल भी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे आप एक स्क्रॉल बार दिखाएंगे और आपका कंटेंट स्क्रॉल हो रहा है, user can scroll the content, वो किसी बटन पे क्लिक करता है तो वो उसको नेक्स्ट स्क्रीन पे मूव करेगा, तो उसको सारी की सारी नेविगेशंस भी नज़र आ रही हैं और वो एक्चुअली इंटरेक्ट कर सकता है उसकी फंक्शनैलिटी के साथ। तो इसलिए हम प्रोटोटाइप्स डिज़ाइन करते हैं और उसको टेस्ट करते हैं यूज़र्स के साथ। इसके बाद हमारे पास एक नेक्स्ट चीज़ आ जाती है डाटा कलेक्ट करने के लिए, that is the usability testing, ठीक है। ये एक पहली प्रॉपर तरीके से टेस्टिंग है जब आपका जो कॉन्सेप्ट है वो रेडी हो जाता है तो आप किसी भी यूज़र को कोई टास्क असाइन करते हैं और you ask them to perform a specific task. जैसे कि आपने कोई ई कॉमर्स एप्लीकेशन डिज़ाइन की तो आप उसको एक टास्क असाइन करते हैं कि ऑर्डर अ प्रोडक्ट, ठीक है। तो अब इस स्पेसिफिक टास्क के लिए वो उसके होम पेज पे जाके डिफरेंट कैटेगरीज में प्रोडक्ट्स देखेगा, ये देखने के लिए कि उसने कौन सी प्रोडक्ट परचेज़ करनी है। फिर वो एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट वो चूज़ भी करेगा, ठीक है। उसके बाद वो उसको अपने कार्ट में ऐड करेगा, कार्ट में ऐड करने के बाद वो पेमेंट्स की तरफ जाएगा। तो ये जो सारा प्रोसेस है इसको देखने के लिए आप इसको जज करेंगे, आप इसको नोटिस करेंगे कि वो किस तरह से परफॉर्म कर रहा है, वो किस तरह से सोचता है इसके ऊपर। तो ये आप लाइव उसके साथ भी कर सकते हैं यूजेबिलिटी टेस्टिंग, या उसको कह सकते हैं कि आप इस पूरे फंक्शन को रिकॉर्ड करें और बाद में आप उसकी रिकॉर्डिंग्स देख के उसकी थिंकिंग और उसके जो इंटरेस्ट हैं, जो प्रोसेस है, उसको देख सकते हैं। इसके बाद हमारे पास आती है जी अल्फ़ा बीटा टेस्टिंग, और इसमें आप दो तरह के सिनेरियोज़ को प्रेजेंट करते हैं। फॉर एग्जांपल आपने दो तरह के सिस्टम्स डिज़ाइन किए या दो तरह के डिज़ाइंस आपने बना लिए एक स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए। एक को हम नाम दे देते हैं that this is A design and this is the B design, और आप यूज़र को कहते हैं कि इसकी इस डिज़ाइन के ऊपर भी सेम फंक्शन परफॉर्म करे और इसके ऊपर भी सेम फंक्शन परफॉर्म करे। और इसके बाद आप यूज़र से फीडबैक लेते हैं कि कौन सा डिज़ाइन उसके लिए ज़्यादा यूज़ेबल था, किस पे उसने ज़्यादा आसानी से अपने जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व किया और उसका क्या फीडबैक है। तो this is known as the alpha beta testing. तो ये कुछ हमारे पास तरीके हैं जिनसे हम यूज़र्स का फीडबैक ले सकते हैं, उनके साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं और किस किस मेथड का, किस किस एक्टिविटी का क्या बेनिफिट है। तो इससे हम अपना सिस्टम बेहतर तरीके से डिज़ाइन कर सकते हैं और उसको आगे लेके चल सकते हैं। तो बाकी चीज़ों को हम नेक्स्ट लेसन में एक्सप्लोर करेंगे। See you in the next lesson. Thank you so much.